हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CPO व SI Exam 2024 के आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस व करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC CPO/SI Exam 2024 के आल शिफ्ट में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में जीके जीएस व करंट अफेयर्स का अच्छा खासा वेटेज है। 50 क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? पॉलिटी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 40 में। अब चूंकि दोस्तों आर्टिकल से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान देंगे दोस्तों, सारे फैक्ट सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला पॉइंट हमारा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायत के गठन का निर्देश दिया गया है, जो कि हमारा क्वेश्चन था। अगला पॉइंट हमारा, उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम के साथ ही पंचायती राज प्रणाली को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ। मोस्ट और क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। इसके तहत दोस्तों पंचायती राज प्रणाली को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था और यह ग्रामीण शासन के लिए एक औपचारिक संरचना बन गई। अब चलिए दोस्तों, आर्टिकल से हमारा क्वेश्चन आया हुआ था, तो जितने भी मोस्ट हमारे आर्टिकल से क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, उन सभी प्रश्नों को यहाँ पे हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद व संबंधित प्रावधान इस प्रकार हैं। एक तरफ संबंधित प्रावधान के दोस्तों कॉन्सेप्ट सारे दिए गए हैं, दूसरी तरफ आपके महत्वपूर्ण अनुच्छेद दिए गए हैं कि कौन से अनुच्छेद में किस कौन से प्रावधान किए गए हैं। पहला दोस्तों मोस्ट वन ध्यान देंगे आप लोग, सिलेक्टेड हैं सारे, आपके एग्जाम में बराबर देखने को मिलेंगे। पहला है दोस्तों, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में किया गया है। पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट रहेंगे। नेक्स्ट है, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो में किया गया है। नेक्स्ट है, विधि के समक्ष समानता का अधिकार का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह में है। फंडामेंटल राइट्स मूल अधिकार के अंतर्गत आता है, आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है मूल अधिकार। अस्पृश्यता के अंत हाईलाइटेड है, आप लोग जानते ही हैं, जिसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में किया गया है। आगे बढ़ते हम लोग, अगला क्या है दोस्तों हमारा, छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार जो प्रदान किया गया है वो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 का के तहत किया गया है। अगला है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस में किया गया है। नेक्स्ट है नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता यानी कि UCC union form civil code बार बार पूछा जाता है, का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चौवालीस में, जो कि डीपीएसपी यानी direct principle of state policy राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है, जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन व संविधान का भाग चार है। अगला पॉइंट है पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन एवं वन तथा वन्य जीवों की रक्षा का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद अड़तालीस का में है। कोई भी वनडे एग्जाम आप उठा के देख लीजिए दोस्तों, हाल ही में जीडी हुआ है, सारे क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएंगे। नेक्स्ट है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में है व राष्ट्रपति के निर्वाचन का प्रावधान दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन में किया गया है। अगला है राष्ट्रपति पर चलाई जाने वाली महाभियोग प्रक्रिया का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में है। नेक्स्ट है भारत का महान्यायाधीश यानी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, आपका सुपर क्वेश्चन रहेगा, भारत का प्रथम विधि अधिकारी, इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है। संसद के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्यासी यानी कि उन्यासी में है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों, धान विधेयक की परिभाषा मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में है। वह वार्षिक वित्तीय विवरण जिसे हम लोग बजट के नाम से जानते हैं, वास्तव में बजट शब्द का संविधान में कहीं पर भी कोई प्रावधान नहीं है, इसे वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से जाना जाता है, जो कि दोस्तों वित्तीय वर्ष आप लोग जानते हैं एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में है। राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 155 में है। अगला है राज्य का महाधिवक्ता, जैसे कि भारत का महान्यायाधीश हो चुका है तो राज्य के महाधिवक्ता का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में है। वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 में है। वह संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति और प्रक्रिया, इसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। जितने सिलेक्टेड हैं एक साथ आपके कवर हैं। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे। चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे दोस्तों, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे S I S S C C P O S I exam 2024 के बारे में बात करेंगे, जिसका यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें आपका जो दोस्तों पाठ्यक्रम है आपका जीके, जिसमें आपके दोस्तों सारे टॉपिक्स, चाहे वो हिस्ट्री के हों, पॉलिटी के हों, ज्योग्राफी के हों, आपके इकानमी के हों, वो आपके सारे ट्रेंडिंग जो विविध के चलते हैं उनके हों, आपका करंट अफेयर्स, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहाँ पे आप लोग दोस्तों मैसेज करके पीडीएफ ले सकते हैं। दूसरा पीडीएफ हमारा बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का कंबाइन लगा हुआ है, जिसमें आपका पाठ्यक्रम आपका पूरा जीके, जीएस, जनरल साइंस आप लोग जानते हैं अच्छा खासा वेटेज है, 25 क्वेश्चन आपके जनरल साइंस से ही पूछे जाएंगे। उसके बाद में आपका करंट अफेयर्स, बिहार स्पेशल में स्टेटिक और करंट, इन सभी के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। फिर दोस्तों हमारा यूपी पुलिस कांस्टेबल आप लोग जानते हैं एग्जाम कराया जाएगा।
इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है आपका पूरा जीके आएगा, आपका पूरा GS, current affairs, UP special में करंट वहाँ स्टेटिक और करंट, उसके बाद में आपका सामान्य हिंदी। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई का भी दोस्तों हमारे द्वारा पीडीएफ दिया जा रहा है। टोटल 25 पीडीएफ इसके भी कंप्लीट किए गए हैं। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। जितने लोग पीडीएफ ले रहे हैं दोस्तों और ले चुके हैं, मैं कहना चाहूँगा एक बात ध्यान दीजिएगा, आप इनका प्रिंट आउट निकलवाने का प्रयास करें। ये पूरी तरह से आप लोगों के एग्जाम के लिए सक्सेसफुल होगा जीडी की तरह। और पंच करें, अंडरलाइन लगा के स्टडी करें। अगर आप इतना कर लेते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं, तो कम से कम समय में बिना इधर उधर भटके आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से कंप्लीट हो जाती है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? जनगणना आप लोगों का ट्रेंडिंग टॉपिक रहेगा ही, एवरग्रीन टॉपिक। आप लोग जानते हैं आपके हर शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन है हमारा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? करेक्ट आंसर होगा तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब चूंकि दोस्तों जनगणना से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। सभी प्रश्न आपके दोस्तों एक साथ कवर किए हुए हैं। ये सीट हमारी लगी हुई है। अगर आप इन सभी प्रश्नों को पूरी तरह से कवर कर लेते हैं तो यहाँ से ना आपके क्वेश्चन मिस होने वाले हैं और ना ही आप लोगों को एग्जाम में तुक्का लगाना पड़ेगा। ध्यान देंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग। पहला पॉइंट है हमारा, भारत में जनगणना की शुरुआत अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट रहेंगे। नेक्स्ट है, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में की गई थी। पहली जो थी अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में की गई थी, ये नियमित नहीं थी, लेकिन ये पहली थी, ध्यान रखेंगे। दूसरी जनगणना जो नियमित थी अठारह सौ इक्यासी में, वो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में की गई थी। अगला पॉइंट हमारा, जनगणना संघ सूची का विषय, ध्यान रखेंगे। भारतीय संविधान के अनुसूची सात में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियों का वर्णन है। संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद को है। राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य के विधानमंडल को है। समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद व राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर विवाद उत्पन्न होता है संसद यानी कि संघ और राज्य विधानमंडल के बीच में, तो भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। पॉइंट था जनगणना संघ सूची का विषय, इसका अर्थ ये हुआ कि इस पर भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। हमारा दोस्तों पुलिस व्यवस्था बार बार पूछा था, ध्यान रखेंगे। ये राज्य सूची का विषय, आपका शिक्षा, ये समवर्ती सूची का विषय। और जो विषय संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियों में शामिल नहीं होते उन्हें अवशिष्ट सूची के अंतर्गत माना जाता है और इन पर पूरा अधिकार केंद्र का होता है, तो ध्यान रखेंगे। अब ये किस आर्टिकल में है जनगणना, ये भी देख लीजिए। तो दोस्तों जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 246 में है, किसमें, 246 में। अगला पॉइंट हमारा, 2011 की जनगणना भारत की 15वीं जनगणना और स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना थी। सारे जीडी के इसी में से दोस्तों मिलते रहे, रिपीट होते रहे हैं। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के समय जनगणना आयुक्त कौन थे? तो डॉक्टर सी चंद्रमौली थे। नेक्स्ट पॉइंट है 2011 की जनगणना का आदर्श हुआ कि तो हमारी जनगणना हमारा भविष्य। नेक्स्ट पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत में कुल कितने जिले हैं? तो 640 जिले। अगला पॉइंट हमारा जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला तो थाने जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला तो दिबांग वैली है जो कि अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। सबसे ज़्यादा और सबसे कम क्वेश्चन एक साथ सेट कर दिए गए हैं ताकि याद रखने में कोई कठिनाई ना हो। सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन किया हुआ है। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य वो बिहार है, आप लोग जानते होंगे। और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम जनघनत्व वाला राज्य वो अरुणाचल प्रदेश है। अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो कि हमारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात तो 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या नौ सौ तिरालीस यानी नौ सौ तिरालीस है, ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर 74.04%, दस दस बार सब जीटी में पूछे गए हैं। तो जनगणना 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर 74.04% है, जिनमें पुरुष साक्षरता दर 82.14% और महिला साक्षरता दर 65.46% है। अगला पॉइंट हमारा जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे साक्षर राज्य वो केरल है, वह जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम साक्षर राज्य वो बिहार है। आगे बढ़ते हम लोग। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे साक्षर केंद्र शासित प्रदेश वो लक्षद्वीप है और जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली है। अगला पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल है, सभी लोग जानते होंगे। और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य वो हरियाणा एक साथ सेट कर दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य वो सिक्किम है और जनगणना 2011 के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य वो उत्तर प्रदेश है। ये थे जनगणना के क्वेश्चन जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। पीडीएफ के बारे में बात हो चुकी है दोस्तों। बिहार एसएससी व बिहार पुलिस कांस्टेबल का कंबाइन, आरपीएफ कांस्टेबल व एसआई भर्ती दो हज़ार तेईस चौबीस और SI CPO SSC CPO SI 2024 व यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या लगा हुआ है दोस्तों हमारा, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो ये आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य। आप लोग जानते हैं ट्रेंडिंग टॉपिक, आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं दोस्तों। अब क्वेश्चन हमारा आया हुआ है शास्त्रीय नृत्य से, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अब शास्त्रीय नृत्य से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं और जितने भी ट्रेंड से घुमा घुमा के पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों को एक साथ कवर किया गया है, ध्यान देंगे आप लोग। सबसे पहले हम लोग आठ जो भारत के शास्त्रीय नृत्य हैं उनको कवर करेंगे, पुनः इनसे जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं सभी प्रश्न यहाँ पे कवर करेंगे, ध्यान देंगे। एक तरफ दिया गया शास्त्रीय नृत्य के नाम, दूसरी तरफ संबंधित राज्य के नाम दिए गए हैं कि कौन सा शास्त्रीय नृत्य किस राज्य में आयोजित किया जाता है, मनाया जाता है, किस राज्य से संबंधित है। पहला भरतनाट्यम जो कि तमिलनाडु राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। फिर मोहिनीअट्टम और कथकली दोनों एक साथ देखेंगे क्योंकि दोनों के दोनों केरल के शास्त्रीय नृत्य हैं। आगे बढ़ते हम लोग।
अगला क्या है दोस्तों हमारा? मणिपुरी, जो कि मणिपुर राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। ओडिसी आपका उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी जो हमारा क्वेश्चन था आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। सत्रिया मोस्ट इंपोर्टेंट असम का शास्त्रीय नृत्य है। वह कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। यार शास्त्रीय नृत्य है जिनके लोकेशन को हम लोगों ने देखे हैं। अब आगे बढ़िए, जितने ट्रेंड से क्वेश्चन बनते हैं सबको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है हमारा। सबसे पहले शुरू करेंगे हम लोग भरतनाट्यम से। क्या क्या क्वेश्चन यहाँ से निकलता है ध्यान देंगे आप लोग। पहला पॉइंट है दोस्तों, भारत का सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो भरतनाट्यम है। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट है, किस शास्त्रीय नृत्य को भारत के अन्य शास्त्रीय नृत्यों की जननी माना जाता है? तो भी भरतनाट्यम ही है। सबसे पुराना तो जननी यही हो जाएगी। अब देखिएगा भरतनाट्यम से संबंधित कलाकार सबसे पहले महिला देखिएगा। पहले कौन है दोस्तों? Yamini Krishnamurthy most important, Mrinalini Sarabhai, Meenakshi Sundaram Pillai, Bala Saraswati, Rukmini Devi Arundale, Alarmel Valli, Padma Subrahmanyam, Vyjayanthimala और लीला सैमसन। ये इतने महिला कलाकार हैं जो कि भरतनाट्यम से संबंधित हैं। ऑप्शन की कोई आवश्यकता विकल्प की नहीं, विकल्प से पढ़ेंगे कभी भी आप कवर नहीं कर सकते अपने पाठ्यक्रम को, केवल कंफ्यूजन क्रिएट होगी। अब भरतनाट्यम से संबंधित पुरुष कलाकार देखिए तो रेवंत साराभाई हैं, सी वी चंद्रशेखर हैं, उदय शंकर हैं, विजय माधवन हैं। ये इतने नाम आप लोग यहाँ से कवर रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला हमारा क्या दोस्तों? कथकली। कथकली कहाँ का है? तो केरल का शास्त्रीय नृत्य है। अब यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? तो सबसे पहला पॉइंट है, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? तो कथकली है। अब कथकली से संबंधित कलाकार देखेंगे तो गोपीनाथ हैं, रागिनी देवी हैं, उदय शंकर हैं, शिवरामन हैं, माधवन आनंद हैं। ये इतने नाम यहाँ पे ध्यान रखेंगे तो ना आपके क्वेश्चन मिस होंगे ना ही गलत होंगे। नेक्स्ट है कथक। कथक कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है। एक साथ क्वेश्चन देखिए कैसे कवर किया गया है। जयपुर घराना, लखनऊ घराना और वाराणसी घराना किस नृत्य शैली के प्रमुख घराने हैं? तो कथक के हैं। तीनों एक साथ दे दिया गया, ध्यान रखेंगे आप लोग। अब ऑप्शन रखेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगी। अब कथक नृत्य के कलाकार देखेंगे तो बिरजू महाराज, शंभू महाराज, बैजनाथ प्रसाद, लच्छू महाराज, सुंदर प्रसाद, सितारा देवी, गौरी शंकर, गोपी कृष्ण और हजारी अग्रवाल। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। अगला पॉइंट है कुचिपुड़ी नृत्य का एक कलाकार देखेंगे। कुचिपुड़ी कहाँ का है दोस्तों? आंध्र प्रदेश का है। तो लक्ष्मी नारायण शास्त्री मोस्ट इंपॉर्टेंट, राजा और राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, मंजू भार्गवी, यामिनी रेड्डी और भावना रेड्डी। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। एक छोटा सा नोट देख लीजिए दोस्तों, यामिनी कृष्णमूर्ति का जो संबंध है वो भरतनाट्यम व कुचिपुड़ी दोनों शास्त्रीय नृत्य से है। इस पॉइंट से भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। जैसे भी ऑप्शन आए आप क्वेश्चन कर लीजिएगा। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों? अगला हमारा है क्या? मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बनता है ध्यान देंगे आप लोग। पहला पॉइंट है, मोहिनीअट्टम किस हिंदू देवता से संबंधित है? तो भगवान विष्णु से। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अब मोहिनीअट्टम से संबंधित कलाकार देखिए, हेमा मालिनी, कनक रेले, सुनंदा नायर, पल्लवी कृष्णन, राधा दत्तापति। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। ओडिसी नृत्य कलाकार देखेंगे तो सोनल मानसिंह है, केलूचरण मोहपात्रा है, चित्रा कृष्णमूर्ति है और शर्मिला मुखर्जी है। चार नाम यहाँ से ध्यान रखेंगे। लास्ट है आपका सत्रिया जो कि असम का शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ से केवल दोस्तों दो नाम ध्यान रखेंगे, सुनील कोठारी और जतिन गोस्वामी। ये इतना आप कवर रखते हैं तो यहाँ से आपके क्वेश्चन ना मिस होने वाले हैं और ना ही आपको तुक्का लगाना पड़ेगा। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? मोस्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? करेक्ट आंसर होगा 24 जनवरी 1950 को। डेट जरूर ध्यान रखेंगे। अब चलिए एक्स्ट्रा फैक्ट में, जहां से कई क्वेश्चन हमारे एक साथ कवर होंगे, ध्यान देंगे आप लोग। दोस्तों भारत में राष्ट्रगान को सर संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को ग्रहण किया गया, जो कि हमारा आंसर है। भारत का राष्ट्रगान जनगणमन है, इसके रचयिता रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। जनगणमन सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होने। 27 दिसंबर डेट है 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। इसे गाने में बावन सेकेंड लगते हैं। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राज्य के भाषा घोषित किया गया? मोस्ट क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। एक्स्ट्रा फैक्ट देख लीजिए, भारतीय संविधान के भाग सत्रह, सबसे पहले भाग देखेंगे, उसके बाद अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में संघ की भाषा को उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, भारत का केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर कब तक बना रह सकता है? करेक्ट आंसर होगा चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक। क्वेश्चन इस तरह इसीलिए रख दिया गया है, हर का पांच वर्ष नहीं होता कि सभी का पांच वर्ष। तो भारत का केंद्रीय सतर्कता आयुक्त चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले पूरी हो तब तक अपने पद पर बना रह सकता है। अब एक्स्ट्रा फैक्ट देख लीजिए दोस्तों, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर ग्रहण करने की तिथि से चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु में से जो भी पहले पूरे हो तब तक बना रह सकता है। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश पर होती है। इस समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता व गृह मंत्री शामिल होते हैं। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। अब इसको करंट से जोड़ लीजिए नोट के जरिए। दोस्तों भारत में वर्तमान में भारत के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? हम लोग चर्चा कर चुके हैं। तो भारत का महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अब एक्स्ट्रा फैक्ट देख लीजिए दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार, कभी नहीं भूलेंगे, इसमें महान्यायाधीश का वर्णन है। भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। इन्हें अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होता है। अब करंट से जोड़ लीजिए इसको। वर्तमान में भारत के महान्यायवादी आर वेंकटरमणि हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 मोस्ट वन सुपर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? तो हिरोशिमा जापान में। एग्जैक्ट लोकेशन भी डाल दिया गया हिरोशिमा, ताकि ऑप्शन में यही आए तो आपके क्वेश्चन गलत ना हो, ना ही आप कंफ्यूज हों। तो क्वेश्चन है हमारा जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? करेक्ट आंसर होगा हिरोशिमा जापान में। अब कहाँ से क्वेश्चन आया हुआ? करंट से आया हुआ है। तो करंट के टॉपिक से जितने भी मोस्ट क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। ध्यान देंगे दोस्तों, सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके कवर किए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में अंडर 19 एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा बांग्लादेश की टीम ने। सुपर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा एक एक क्वेश्चन। पहला था, हाल ही में अंडर 19 एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अजय बंगा को। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, आप लोग जानते होंगे, नाम सुने होंगे, ये बहुत सारे एग्जाम्स को कंडक्ट करवाती है। तो क्वेश्चन है, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा सुबोध कुमार। अगला है, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो नितिन अग्रवाल हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा करंट से, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 18 दिसंबर को। करंट रिलेटेड है, ध्यान दीजिएगा। अगला है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? 24 दिसंबर को। नेक्स्ट है, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2023 किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा हरियाणा की टीम ने। नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर होगा भजन लाल शर्मा को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा? क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा? तो उदयपुर राजस्थान। एग्जैक्ट लोकेशन डाल दिया गया है उदयपुर, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, ये भारत का पहला वेटलैंड शहर घोषित किया गया है। अगला है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो भारत ने की है, आप लोग जानते होंगे। और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी ब्राजील के द्वारा की जाएगी। और अब जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी वन हो चुका है, एक नया देश अफ्रीकन यूनियन इसमें जुड़ चुका है। अगला है, भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो कौस्तव चटर्जी हैं। नेक्स्ट, किस राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलाई जाएगी? तो हरियाणा में। किस राज्य में? हरियाणा में। नेक्स्ट है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो रूस करेगा। 23 की मेजबानी किस देश ने की है? अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका ने की है, जोहान्सबर्ग में किया गया है। जब हमारा चंद्रयान थ्री चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड हुआ था तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में ही थे।
ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी चल रही थी और वहीं से उसने इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ को बधाई दी थी। पूरी तरह से इसे ध्यान रखेंगे तो आप भूलेंगे नहीं कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की गई। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है हमारा क्वेश्चन, हाल ही में किसे गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो शक्तिकांत दास है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता? तो आलिया मीर है। 100% सक्सेसफुल रहा दोस्तों हमारा जेडी का पीडीएफ 25 सेट दिया था हमने। अगला है, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? हिरोशिमा जापान, जो कि हमारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, हाल ही में बाईसवें विधि आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी। कौन? न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि NHRC national human right commission के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा अरुण कुमार मिश्रा। नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC union public service commission के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर मनोज सोनी। नेक्स्ट है, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा प्रवीण सूद। लास्ट क्वेश्चन है करंट से, हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो डॉक्टर अरविंद पनगड़िया है। कौन? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। ये करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारा, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने। किसने? गुरु गोविंद सिंह ने। अब स्टेटिक से क्वेश्चन आया हुआ दोस्तों। अब यहाँ हम लोग क्या करेंगे, हमारे जीके के जितने भी टॉपिक्स हैं, चाहे वो जियोग्राफी से हो, हिस्ट्री से हो, आपके पॉलिटिक्स से हो, इकानमी से हो, या आपके सारे विविध के जितने ट्रेंडिंग चलते हैं वहाँ से हो, जीएस यानी जनरल साइंस से हो, उन सब के ईजी टू मॉडरेट ट्रेंड के जितने भी क्वेश्चंस आपके सभी वनडे एग्जाम्स में बार बार पूछे आते हैं, रिपीट होते रहते हैं, हाईलाइटेड हैं, उन सभी प्रश्नों को यहाँ पे एक साथ कवर करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं ये। तो चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है हमारा, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? करेक्ट आंसर होगा ऋषभ देव। अगला है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? करेक्ट आंसर होगा पार्श्वनाथ। अगला है, महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? करेक्ट आंसर होगा प्राकृत भाषा। नेक्स्ट, नागार्जुन कौन थे? करेक्ट आंसर होगा एक बौद्ध दार्शनिक। अगला है, विजयनगर साम्राज्य किस नदी के तट पर स्थित था? करेक्ट आंसर होगा तुंगभद्रा नदी। अगला है, लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? करेक्ट आंसर होगा बलबन ने। अगला है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? जो हमारा क्वेश्चन था, करेक्ट आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, एन एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा वी एस नायपाल। नेक्स्ट है, केंद्रीय उपोष्ण उद्यान संस्थान कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर होगा लखनऊ में। नेक्स्ट है, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर होगा कानपुर में। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में फुलहर झील स्थित है? करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, एक डिग्री अक्षांश यानी लैटिट्यूड कितने किलोमीटर को दर्शाता है? करेक्ट आंसर होगा 111 किलोमीटर। अगला, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी कहाँ पर अवस्थित है? करेक्ट आंसर होगा वियना ऑस्ट्रिया में। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र का शब्द का प्रयोग किसने किया? करेक्ट आंसर होगा एजी टांसले ने। नेक्स्ट है, आर्द्रता किसमें मापी जाती है? करेक्ट आंसर होगा हाइग्रोमीटर में। अगला है, पीतल किसका मिश्रण है? करेक्ट आंसर होगा जस्ता तथा तांबा का। आप सभी वनडे एग्जाम्स में देखते हैं, ये क्वेश्चन बार बार देखने को मिलते रहते हैं। अगला है, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा जोसेफ प्रिस्टले ने। नेक्स्ट है, धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा सोडियम कार्बोनेट। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा बदलती है तो रासायनिक ऊर्जा में। नेक्स्ट है, पीलिया रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? करेक्ट आंसर होगा यकृत। अगला है, कोशिका की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा रॉबर्ट हुक ने। किसने? रॉबर्ट हुक ने। नेक्स्ट है, रेणुका झील भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन था? करेक्ट आंसर होगा बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा नर्मदा नदी। सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा तेरह सौ छत्तीस में। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? करेक्ट आंसर होगा सम्राट अशोक ने। किसने? सम्राट अशोक ने। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.